नमस्कार मैं हूँ अमिताब बच्चन देखे हम सब मिलकर नौवल करोना वाइरस या कोविड नाइंटीन को फैलने से रोख सकते हैं इसके लिए हमें बचाओ कि कुछ तरीके अपनाने होंगे खासते या छीकते समय हमेशा अपने मूँ को रुमाल से या तिशू से ढखे इस्तमाल के हैवे तिशू को तुरंत ढखनदार कच्रे के डबे में डाल दे अपनी आख, नाख और मूँ को हाथ से नच्छुया अपने हाथों को समय समय पर सावन और पानी से लगबद 20 सेकंड तक तुपे भीड भार वाली जगह पर जाने से बचे अगर आपको खांसी बुखारी असास लेने में तकलीफ हो रही है तो आप दूसरों से दूरी बनाए रखे ऐसे लक्षन देखने पर तुरंत तुरंत अपने डॉक्टर से सला ले अस्पताल में आप अपने मूँपर मास्क या रुमाल जरूर रखे अधिक जानकारी के लिए स्वास्त एवं परिवार कल्यान मंत्राले की एक हल्पलाइन है 011-239-780-46 अपनी सुरक्षा के लिए अमारी मदद कीजिए नमस्कार दोस्तों वेल्कम बैक टो दो चैनल I hope you guys are doing well मेरा नाम है जग्दीश और फिर से एक बार आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल आटो मूबाइल डी एने में दोस्तों महिंद्रा एक्स्ट्यूवी 500 महिंद्रा की पहली मोनोकॉक चीसी इस कार है जिसे 2011 में लॉंच किया गया था महिंद्रा की इस फ्लैक्शिप कार ने अपने 9 साल के सफर में अपनी डिजाइन और लंबी फीचर की लिस्ट की वज़े से इसने अपने चाहने वाले और आलो चक दोनों के बीच में काफी प्रशंसा और लोकपी रेता हासिल की है एक्स्ट्यूवी 500 को 2015 में पहला मेडला अपडेट मिला था जिसने इसके प्रीमेमनेस को और भी बढ़ा दिया आज जब 5-seater SUV सेग्मेंट के मार्केट का कॉम्पेटेशन अपनी परम सीमा पर पहुँच गया है तो आज की इस वीडियो में हम महिंद्रे एक्स्ट्यूवी 500 को एमजी हेक्टर की साथ में कंपेर करने वाले हैं एक 5-seater SUV है तो दूसरी 7-seater है दोनों की प्राइस में मात्र 8,792 रुपे का डिफरेंस है तो चलिए जानते हैं कि दोनों में से कौन सी गाड़ी आपके लिए बहतर और वैल्यू फॉर मनी प्रोड़क्ट साबित होती है ये वीडियो देखकर आपको समझ आएगा कि अपनी जरूरत के हिसाब से अपनी प्रायरिटीज को ध्यान में रखके आपको XUV5OO लिनी चाहिए या फिर MG की हेक्टर दोस्तो इस वीडियो में हम दोनों गाड़ियों के केबल डीजल टॉप एंड वेरियंट को ही कंपेर करेंगे क्योंकि XUV5OO पेट्रोल में नहीं आती है यहां हम दोनों गाड़ियों के कॉमन फीचर्स और एक दूसरे में ना मिलने वाले सभी फीचर्स के साथ-साथ बाकी सभी पहलियों पर विस्तार से बात करेंगे क्या MG हेक्टर XUV5OO से बहतर कार साबित होती है या फिर XUV5OO ज्यादा बहतर है दोनों गाड़ियों में आपको क्या कमिया नजर आती है किसके बिल्ड क्वालिटी बहतर है कौन है वैल्यू फॉर मनी प्रोड़क्ट इस बारे में आप क्या सोचते हैं अपनी राए नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा अगर आपके जहन में भी ऐसे कई सारे सवाल है तो जानेंगे उन सारे सवालों के जवाब आज की इस वीडियो में सो लेट्स बिगिन तो चलिए शुरुआत करते हैं दोनों ही गाड़ियों की प्राइसिंग से दोस्तो इस वीडियो में जो भी प्राइसेस में कूट करूँगा वो सारे की सारे प्राइसेस एक शुरूम कॉस मुंबई होंगे अपने शेहर में एक्जैक प्राइसिंग के लिए आपको अपने नजदी की डीलर से संपर्क करना पड़ेगा एक्शुवी फाइव डबलो का डीजल टॉपेंड विरियंट मैन्यूल और आटोमेटिक दोनों एक्शुरूम कॉस मुंबई के हिसाब से आपको मिलेगा 17,64,208 रुपीज में वहीं MG हेक्टर का डीजल टॉपेंड विरियंट एक्शुरूम कॉस मुंबई के हिसाब से आपको मिलेगा 17,73,000 रुपीज में जो की एक्शुवी फाइव डॉबलो से मात्र 8,792 रुपे महेंगा है दोनों गाडियों की कीमत लगबख सेम है आपको क्या लगता है कौन जीतेगा नीचे कमेंट में लिखियेगा जरूर चलिए अब बात कर लेते हैं दोनों गाडियों के डायमेंशन के बारे में तो जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं हेक्टर लेंक्त में और वील बेस में एक्सवी 5OO से बड़ी है, तो वहीं एक्सवी 5OO विड्थ और हाइट में हेक्टर से ज्यादा बड़ी है, अब दोनों गाडियों के कव विड्थ पर एक नजर डालते हैं, जिसे जानकर आपको अंदाजा हो जाएगा कि दोनों में से किस इसकी बिल्ड कॉलिडी ज्यादा मजबूत है, तो हेक्टर का वजन है कुल मिलाकर 1549 किलोग्राम से लेकर 1650 किलोग्राम तक, वहीं एक्सवी 5OO का वजन है 1785 किलोग्राम से लेकर 1860 किलोग्राम तक, अब आप समझी गए होंगे कि एक्सवी 5OO यहाँ पर बाजी मार ले जा मिलता है 200 mm का Ground Clearance, यहाँ पर भी एक्सवी 5OO विनर साबित होती है, Turning Radius पर अगर हम गौर करें तो MG Hector में आपको मिलता है 5.8 मीटर का Turning Radius, वहीं एक्सवी 5OO में आपको मिलेगा 5.6 मीटर का Turning Radius, यहाँ पर भी एक्सवी 5OO थोड़ा बहतर और ज्यादा अच्छी साबित होत बेशक यहाँ पर हेक्टर क्लियर विनर साबित होती है, लेकिन जाहिर सी बात है कि एक्सवी 5OO आपको 7 सीटर में आती है और 3rd row सीट की वज़े से इसमें आपको बूट स्वेस कम ही मिलेगा, लेकिन अगर आप 3rd row सीट को फोल्ड करते हैं तो आपको 405 लीटर का अच्छा फ्यूइल टैंक, फ्यूइल टैंक की बात होई रही है, तो लगे हाँ तो हम माईलेज की भी बात कर लेते हैं, तो एमजी हेक्टर में आपको 17.41 कमपल का माईलेज क्लेम किया जाता है, वहीं पर एक्सवी 5OO में आपको 16 कमपल का माईलेज क्लेम किया जाता है, नाव लेट में आपको मिलता है FIATSOS 2L टर्बो चार्ज डीजल एंजिन जो की 170 PS की पावर जनरेट करता है 3750 RPM पर और 350 Nm का टॉर्क जनरेट करता है 1750 से लेकर 2500 RPM पर वहीं महिंद्रा XUA 5W में आपको मिलता है 2.2 लीटर का टर्बो चार्ज डीजल एंजिन जो की 155 PS की पावर जनरेट कर करता है 3750 RPM पर और 360 Nm का टॉर्क जनरेट करता है 1750 से लेकर 2800 RPM पर इसमें कोई दो राए नहीं है कि यहां पर XUV5W का एंजिन अंडर पावर लगता है लेकिन मेरी राए में आपको XUV5W की टेस ड्राइव लेनी चाहिए 7-seater होने के बावजूद भी इसमें आपको पाव पने वाले क्या गाडियो से ड्राइव देफूर से लगता ह Hispan babies का खूदに और के कह लेकिन का बंदा करेंपर करें के them बात करेंगि सबसे पहले क्या निजर डालते हैं दोनों में आपको एक्स एकक्टर में अपको सारे फीचर्स मिल जाते हैं हाला कि हेक्टर में आपको 17 इंचिस के अलॉई विल्स मिलेंगे और एक्स यूवे में आपको 18 इंचिस के अलॉई विल्स मिलते हैं अगला फीचर है दोस्तों electronically adjustable and autofold ORVM with turn indicator दोनों गार्डियों में मिल जाएगा next is front and rear skid plates आपको मिल जाएगी roof rails आपको देखने को मिल जाती है leather wrap steering wheel and gear knob, leather seat upholstreet, sunroof, tail 10 telescope power steering, cruise control, rear AC vents, rear armrest with cup holder जैसे feature भी आपको दोनों गार्डियों में common मिलते हैं उसके अलावा six way power adjustable driver seat, cool glove box, rain sensing wipers, front armrest with storage space, rear wiper and washer, power tailgate opening, automatic climate control and push button start and stop का feature भी दोनों गार्डियों में आपको common मिलता है आगे मुड़ते हैं और अगले feature की बात करते हैं जो दोनों गार्डियों में common है वो है steering mounted controls, tire pressure monitoring system, front and rear parking sensors along with a camera, ABS plus EBD, electronic stability program, all four disc brakes and six airbags जैसे features दोनों ही गार्डियों में common मिलते हैं तो कुल मिला कर ये 31 features हैं जो दोनों गार्डियों commonly offer करती हैं चलिए बात कर लेते हैं MG Hector में मिलने वाले उन सारे features के बारे में जो आपको XUV5OO में नहीं मिलेंगे शुरुआत करते हैं सबसे पहले features से तो हेक्टर में आपको मिलता है 8 color, ambient mood light, shark fin antenna, panoramic sunroof हाला कि sunroof दोनों गार्डियों में आता है लेकिन हेक्टर में आपको panoramic sunroof मिलता है next is हेक्टर में आपको 4 way power adjustable core driver front seat मिलेगी all windows down by remote की मिलेगा connected car features with voice recognition and commands हेक्टर में आपको ज्यादा बहतर और बहुत ही ज्यादा quantity में मिलेंगे 10 inch touchscreen system with all basic features with 4 speaker and 4 tweeter with subwoofer and amplifier आपको इसमें देखने को मिल जाता है fog lamp with cornering function हेक्टर में offer किया जाता है उसके अलबा traction control, emergency brake assist, 360 degree view camera and heated ORVM जैसे feature आपको हेक्टर में मिलते हैं लेकिन XUE 5W में नहीं मिलेंगे आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं XUE 5W में मिलने वाले उन सारे features के बारे में जो आपको MG Hector में देखने को नहीं मिलेंगे शुरुबात करते हैं सबसे पहले feature से जो की XUE 5W में आता है वो है all wheel drive system, 18 inches alloy wheels, smart watch connectivity and micro hybrid technology जैसे feature आपको मिलेंगे उसके आगे आपको मिलता है glass embedded antenna, twin exhaust system, rollover mitigation and hill hold and hill decent control का feature आपको मिल जाता है वहीं Hector आपको cable hill hold का feature offer करती है Next is lane changing indicator, electronic steering lock, android auto and apple carplay का feature भी आपको मिलेगा Hector में आपको सिर्फ android auto ही आता है Next is XUE 5W offer करती है inbuilt compass, sporty aluminium pedals, puddle lamps, entry assist lamps and camping lamps साथ में glove box में आपको एक laptop holder भी मिलता है इस जैसे कई सारे छोटे मिटे features की list इतनी लंबी है XUE 5W में कि हेक्टर उसके आसपास भी नहीं पहुँच पाएगी Next is logo projection lamp on ORVM, XUE 5W में आपको 7 seater का option भी मिलता है XUE 5W के साथ में आपको manual and automatic transmission का option भी मिल जाएगा And the last but not least is brake energy regeneration system आपको इसमें देखने को मिल जाता है चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं warranty offer के बारे में तो XUE 5W में आपको 3 साल या फिर केवल 1,000,000 km तक की warranty मिलती है 4th और 5th year की warranty आप चाहे तो खरीच सकते हैं वहीं हेक्टर में आपको 5 साल की unlimited km तक की warranty 5 साल unlimited km roadside assistance साथ-साथ 5 labor-free services और 3 साल के बाद में 60% buyback का guaranteed offer which is absolutely stunning तो यहां पर हेक्टर थोड़ा सा आगे निगल जाती है अब overall अगर हम conclusion की बात करें तो XUE 5W में हमें better build like a tank quality के साथ-साथ better ground clearance, better turning radius, better fuel tank and better alloy wheels मिलते हैं वहीं हेक्टर में आपको better space, little better mileage, better boot space, better power output, more than 100 voice commands and better connected car features with better warranty आती हैं हेक्टर में आपको diesel में cable manual transmission मिलता है वही XUE 5W में आपको manual के साथ-साथ automatic transmission भी मिलता है और 7-seater का option भी मिल जाता है मेरे हिसाब से यहां दोनों गाडियों में काटे के टकर है लेकिन फिर भी rich looking, connected and modern age upmarket car features, better technology की वज़े से हेक्टर का पलड़ा थोड़ा सा भारी है अपनी जरूरत और priority पर गौर करके आप दोनों में से कोई भी कार अपने लिए चुन सकते हैं आपने क्या चुना यह नीचे comment box में लिखना मेरे लिए मत भूलिएगा आपको क्या लगता है आज की इस वीडियो में आज की इस fight में कौन जीता मुझे आपकी राय का इंतजार रहेगा मेरी अगर आप राय चाहते हैं तो मैं अपने लिए एक्स्यूवई 5W लेना चाहूँगा आज के लिए इतना ही दोस्तों में उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे अपने दोस्तों के साथ Facebook और WhatsApp पर शेर करना बिलकुल भी ना भूले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना और बेल आइकन और नोटिफिकेशन के बटन को दबाना बिलकुल भी ना भूले और हमेशा की तरह जब तक हम मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए सुरक्षित चलिएगा सुरक्षा नियमों का पालन कीजिएगा अपनी और दूसरों की जान की रक्षा कीजिएगा धन्यवाद दोस्तों